शुभ प्रभात सभी को, कैसे हैं आप सभी? आज के इस वीडियो में हम सभी रसों के बारे में एक ही वीडियो में पढ़ने वाले हैं। वैसे तो रस के बारे में हम विस्तार से चर्चा कर चुके हैं, पिछले वीडियो आप देख सकते हैं, लेकिन ये एक तरह से सारांश कह सकते हैं। सभी रसों को एक साथ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। रस मुख्य रूप से नौ प्रकार के होते हैं, लेकिन दो रसों को रसों की गिनती में शामिल कर लिया गया है, वात्सल्य रस को और भक्ति रस को। इसी कारण से अब रसों की कुल संख्या ग्यारह हो गई है। अब हमें इस बात में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि रस नौ होते हैं कि ग्यारह। अब रस ग्यारह होते हैं, पहले रसों की संख्या नौ मानी जाती थी। सभी ग्यारह रसों के नाम हैं श्रृंगार रस, हास्य रस, करुण रस, रौद्र रस, वीर रस, भयानक रस, विभत्स रस, अद्भुत रस, शांत रस, वात्सल्य रस और भक्ति रस। साथ ही हर एक रस का एक स्थायी भाव होता है। स्थायी भाव अभी भी मुख्य रूप से नौ ही होते हैं, क्योंकि प्रेम जो हमारा स्थायी भाव था, रति जो स्थायी भाव था, उसी को वात्सल्य और ईश्वर प्रेम में परिवर्तित कर दिया गया। इसीलिए प्रेम जो स्थायी भाव है वो एक ही है। श्रृंगार रस में प्रेम अलग प्रकार का है, वात्सल्य रस में वत्सल प्रेम हो जाता है और भक्ति रस में ईश्वर के प्रति भक्ति से संबंधित प्रेम हो जाता है। रस के मुख्य रूप से चार अंग होते हैं। स्थायी भाव, स्थायी भावों की संख्या नौ होती है। विभाव, विभाव की संख्या दो होती है। अनुभाव, अनुभाव की संख्या आठ होती है और संचारी भाव, संचारी भावों की संख्या तैंतीस होती है। इसके बारे में विस्तार से चर्चा हमने पिछले वीडियो में की है, आप देख सकते हैं। आइए सभी रसों, रस के सभी अंगों के विषय में एक साथ ही जानते हैं। सबसे पहला रस है श्रृंगार रस। इसका स्थायी भाव है रति। साथ में विभाव, विभाव को हम दो भागों में बांटते हैं, आलंबन विभाव और उद्दीपन विभाव। जहाँ पर श्रृंगार रस होगा वहाँ पर आलंबन विभाव के रूप में पति पत्नी, प्रेमी प्रेमिका, नायक नायिका हो सकते हैं। उद्दीपन विभाव में प्रेमी प्रेमिका आदि की वेशभूषा, अलंकरण, मधुर भाषण, सुंदर रूप, सुंदर प्राकृतिक वातावरण, बसंत ऋतु, चांदनी का होना, इस तरह के उद्दीपन भाव हो सकते हैं जो विभाव को जगाने का कार्य करते हैं। अनुभाव, जहाँ पर श्रृंगार रस होगा वहाँ पर अनुभाव के रूप में प्रेम से देखना, मुस्कुराना, स्पर्श करना, आलिंगन करना, वियोग में अश्रु बहाना, इस तरह के भाव आ सकते हैं। और संचारी भाव के रूप में उत्सुकता, हर्ष, लज्जा, जड़ता, ग्लानि, वियोग। यहाँ संयोग और वियोग, श्रृंगार के भी दो भेद होते हैं, संयोग श्रृंगार रस और वियोग श्रृंगार रस। यहाँ श्रृंगार को ऐसे नहीं लिखते, टाइपिंग मिस्टेक है, इसमें र नहीं आएगा। आप नीचे पेज पर देख सकते हैं श्रृंगार कैसे लिखा है। साथ में संयोग श्रृंगार रस में जब नायक नायिका एक साथ होते हैं और जहाँ पर श्रृंगार रस की उत्पत्ति होती है वहाँ पर संयोग श्रृंगार रस होता है। जब नायक नायिका एक दूसरे से दूर होते हैं, विरह में होते हैं, तो वहाँ पर वियोग श्रृंगार रस होता है।
दूसरा रस का प्रकार है हास्य रस। हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है, हँसी होती है। जिस काव्य को, जिस रचना को पढ़कर हमारे मन में हँसी के भाव उत्पन्न होते हैं, वहाँ पर हास्य रस होता है। विभाव के रूप में आलंबन विभाव में विकृत आकृति, अजीब सी शक्ल को देखकर या विचित्र व्यक्ति को देखकर, विचित्र वेशभूषा को देखकर हमारे मन में जो हँसी के भाव उत्पन्न होते हैं, वहाँ पर हास्य रस होता है। उद्दीपन विभाव के रूप में आलंबन के वेश, चेष्टाएँ, भाषण आदि की विकृतियाँ कि अजीब सी वेशभूषा को देखकर, अजीब सी बातों को देखकर, अजीब से चेहरे के हाव भाव को देखकर उद्दीपन विभाव उत्पन्न होता है। अनुभाव के रूप में हंसना, चेहरे का खिलखिलाना, जब हमें हँसी आती है तो हम ज़ोर ज़ोर से हँसते हैं, हमारे पेट में बल पड़ जाते हैं, हमारे चेहरे के हाव भाव बदल जाते हैं, तो ये अनुभाव का कार्य करते हैं। संचारी भाव के रूप में चपलता, हर्ष, आलस्य, इस तरह के भाव आते हैं और चले जाते हैं। तीसरा रस है करुण रस। करुण रस का स्थायी भाव होता है शोक। जब हम किसी अप्रिय घटना को देखते हैं या किसी प्रियजन की मृत्यु हो जाती है तो उससे हमारे मन में शोक का भाव उत्पन्न होता है, दुख का भाव उत्पन्न होता है और उसी कारण से करुण रस की उत्पत्ति होती है। आलंबन विभाव के रूप में प्रिय वस्तु का नष्ट हो जाना या किसी प्रियजन की मृत्यु हो जाना, उद्दीपन विभाव के रूप में प्रिय वस्तु को देखकर उसकी याद आना या उसकी कोई बात याद आना, उसके अच्छी बातों के बारे में सोचना, ये सारे भाव उद्दीपन का कार्य करते हैं। अनुभाव के रूप में जब हम दुखी होते हैं, शोक में होते हैं तो रोने लगते हैं, सिसकियाँ भरने लगते हैं, अपने भाग्य को कोसने लगते हैं, कभी-कभी रोते रोते मूर्छित हो जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं, तो ये सारे भाव अनुभाव का कार्य करते हैं। संचारी भाव के रूप में ग्लानि, उन्माद, किसी को याद करना, जड़ता या विषाद के भाव उत्पन्न होना, ये संचारी भाव का कार्य करते हैं। अगला रस का प्रकार है रौद्र रस। जब हमारे मन में किसी घटना को देखकर, किसी के कड़वे वचनों को सुनकर, किसी व्यक्ति को देखकर हमारे मन में क्रोध का संचार होता है तो वहाँ पर रौद्र रस की उत्पत्ति होती है। रौद्र रस का स्थायी भाव क्रोध है। आलंबन विभाव के रूप में कोई शत्रु या अपराधी हो सकता है जिसको देखकर हमारे मन में क्रोध उत्पन्न हो सकता है। उद्दीपन विभाव के रूप में कड़वे वचन, शत्रु के अपराध को देखकर जो क्रोध का भाव है और अधिक जगने लगता है। अनुभाव के रूप में आँखों का लाल होना, होठ फड़कना, दांत चबाना, गर्जना करना, शस्त्रों को बार बार उठा लेना, इस तरह के अनुभव आते हैं। साथ में संचारी भाव के रूप में गर्व, आवेग, उग्रता, स्मृति, चपलता, मोह, ये भाव बीच में आते हैं और चले जाते हैं, क्योंकि संचारी भाव स्थायी नहीं रहते हैं, वो थोड़ी देर के लिए आते हैं और थोड़ी देर के बाद चले जाते हैं। अगला रस है वीर रस। वीर रस का स्थायी भाव है उत्साह। जब किसी घटना को देखकर या कुछ कार्य करने के लिए हमारे मन में उत्साह का भाव उत्पन्न होता है तो वहाँ पर वीर रस का संचार होता है।
वीर रस का स्थायी भाव उत्साह है। आलंबन विभाव के रूप में शत्रु हो सकता है। शत्रु की हरकतों को देखकर, उसके कार्यों को देखकर हमारे मन में उसको दंड देने के लिए जो उत्साह के भाव उत्पन्न होते हैं, उसी से वीर रस की उत्पत्ति होती है। उद्दीपन विभाव के रूप में युद्ध के बाजे बजना, शत्रु द्वारा ललकारा जाना, जिसको सुनकर हमारे मन में उत्साह का भाव उत्पन्न होता है। अनुभाव के रूप में अंगों का फड़कना, अस्त्र शस्त्रों का प्रयोग करना, अपने उत्साह को दिखाने के लिए, अपने वीरता को दिखाने के लिए हम बार बार शस्त्रों का प्रयोग करते हैं। संचारी भाव के रूप में क्रोध आना, गर्व महसूस करना, उत्सुकता महसूस करना, इस तरह के भाव आते जाते रहते हैं। रस का अगला प्रकार है भयानक रस। भयानक रस का स्थायी भाव भय होता है। जब किसी वस्तु को, घटना को, विचित्र प्राणी को देखकर हमारे मन में भय का संचार होता है तो वहाँ पर भयानक रस की उत्पत्ति होती है। आलंबन विभाव के रूप में कोई भयानक वस्तु हो सकती है, व्यक्ति हो सकता है, कोई घटना या दृश्य हो सकता है जिसको देख के हमारे मन में भय का संचार होता है। उद्दीपन विभाव के रूप में भयानक प्राणी हो सकता है, भयानक चेष्टाएं हो सकती हैं या बहुत भयानक दृश्य हो सकता है जो भय को बढ़ाने का काम करते हैं। भयभीत होने के बाद अनुभाव के रूप में कांपना, रोंगटे खड़े होना, भाग जाना, पसीना आना, चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाना, गला सूख जाना, इस तरह के अनुभव आते हैं। और संचारी भाव के रूप में शंका, दैत्य, ग्लानि, त्रास के भाव उत्पन्न होते हैं। अगला रस है विभत्स रस, जिसका स्थायी भाव है घृणा या जुगुप्सा। आलंबन विभाव के रूप में कोई घृणाजनक वस्तु हो सकती है, शमशान का दृश्य हो सकता है, गली सड़ी या दुर्गंध वाली लाशें हो सकती हैं। ऐसी घटनाएँ, वस्तु या स्थिति जिसको देखकर हमारे मन में घृणा के भाव उत्पन्न होते हैं। जुगुप्सा शब्द का अर्थ भी घृणा ही होता है। उद्दीपन विभाव के रूप में दुर्गंध, मक्खियाँ भिनभिनाना, कीड़े मकोड़े पड़ जाना, इस तरह के भाव उद्दीपन का कार्य करते हैं। अनुभाव के रूप में नाक सिकोड़ना, ऐसी घटना को देखकर थूकना, मुंह फेर लेना, इस तरह के अनुभव उत्पन्न होते हैं। संचारी भाव के रूप में आवेग, मूर्छित हो जाना, व्याधि, इस तरह के संचारी भाव आते हैं। अगला रस है अद्भुत रस। अद्भुत रस का स्थायी भाव विस्मय होता है। विस्मय यानी हैरानी। किसी ऐसी घटना या व्यक्ति को देखकर हमारा मन आश्चर्य से भर जाता है, हमें यकीन नहीं होता कि ये कैसे हो रहा है, तो वहाँ पर अद्भुत रस की उत्पत्ति होती है। आलंबन विभाव के रूप में अलौकिक वस्तुएं हो सकती है, कोई विचित्र दृश्य हो सकता है जिसको देखकर हमारे मन में आश्चर्य के भाव उत्पन्न होते हैं, वहीं पर अद्भुत रस की उत्पत्ति होती है। उद्दीपन विभाव के रूप में विचित्र व्यक्ति, वस्तु के गुणों का वर्णन, इस तरह की बातें सुनकर, इस तरह की घटना को देखकर आश्चर्य का भाव और उद्दीप्त हो जाता है। अनुभाव के रूप में आंखें फाड़ कर देखना, दांतों तले उंगली दबाना, चेहरे की हवाइयाँ उड़ जाना, चेहरे पर हैरानी के भाव आना, इस तरह के अनुभव आते हैं। संचारी भाव के रूप में हर्ष, वितर्क, मोह, इस तरह के संचारी भाव आते हैं।
अगला रस है शांत रस। शांत रस का स्थायी भाव निर्वेद होता है। निर्वेद का अर्थ होता है वेदना से रहित, पीड़ा से रहित। जब हमारा मन वेदना से रहित हो जाता है तो हमारा मन शांत हो जाता है। वैराग्य भी इसे हम कह सकते हैं। जब सांसारिक विषय वस्तु से हमारा मोह हट जाता है, हमारा मन विरक्त हो जाता है, वहाँ पर निर्वेद का भाव मन में उत्पन्न होता है। आलंबन विभाव के रूप में संसार की नश्वरता। जब हमें ये ज्ञान होता है कि सांसारिक विषय वासनाएं नष्ट होने वाली हैं, नश्वर हैं, ये हमेशा के लिए हमारे साथ नहीं रहेंगी, तो हमारे मन में शांत या निर्वेद भाव उत्पन्न होता है। उद्दीपन विभाव के रूप में वेद का ज्ञान होना या किसी कथा को सुनना, तीर्थ यात्रा पर जाना, सत्संग करना, शास्त्रों का पालन करना, इस तरह की बातों से जो शांत भाव है वो और अधिक उद्दीप्त हो जाता है। अनुभाव के रूप में विषयों से अरुचि उत्पन्न होना, शत्रु मित्र को समान मानने लगना, सांसारिक मोह माया को त्याग देना, घर को त्याग देना, ये अनुभाव का कार्य करते हैं। और संचारी भाव के रूप में बीच बीच में हर्ष, धैर्य, स्मृति, मति, इस तरह के भाव आते हैं और चले जाते हैं। अगला रस है भक्ति रस। भक्ति रस और वात्सल्य रस दो नए रस हैं जिनको अभी अपना लिया गया है। पहले सिर्फ नौ ही रस होते थे। भक्ति और वात्सल्य रस की उत्पत्ति प्रेम जैसे स्थायी भाव से हुई है। जहाँ पर नायक और नायिका के बीच में प्रेम उत्पन्न होता है, प्रेम से जो रति उत्पन्न होती है उसको श्रृंगार रस मान लिया गया है। ईश्वर और भक्त के बीच के प्रेम को भक्ति रस में मान लिया गया है और माता-पिता या किसी बड़े व्यक्ति का बच्चे के प्रति प्रेम को वात्सल्य रस में स्वीकार कर लिया गया है। इस प्रकार से प्रेम के व्यापक दृष्टिकोण की वजह से भक्ति रस और वात्सल्य रस को भी रसों की गिनती में शामिल कर लिया गया है। अब रसों की कुल संख्या ग्यारह हो गई है। भक्ति रस, ईश्वर के प्रति जो रति भाव होता है, प्रेम भाव होता है, वो इसका स्थायी भाव होता है। आलंबन विभाव के रूप में जो ईश्वर होते हैं, जो हमारे आराध्य देव होते हैं, वो आलंबन विभाव का कार्य करते हैं। उद्दीपन विभाव के रूप में आराध्य का जो रूप सौंदर्य होता है, उनके गुण होते हैं, उनके कार्य होते हैं, उनको देखकर भक्ति भाव और उद्दीप्त होता है। अनुभाव के रूप में भक्त की ईश्वर के प्रति जो आसक्ति होती है, जो अनुराग होता है, उसकी वजह से कभी-कभी भक्त की आंखों में आंसू आ जाते हैं, तो इस तरह के अनुभव यहाँ पर होते हैं। संचारी भाव के रूप में हर्ष होना, उत्सुकता होना, चपलता, दीनता, याद करना, इस तरह के भाव आते हैं। और ग्यारहवां और अंतिम रस है हमारा वात्सल्य रस। वात्सल्य रस या वात्सल्य रस, इसका स्थायी भाव वात्सल्य है। बच्चे का बड़ों का जो रिश्ता होता है, उस रिश्ते में जो प्रेम उत्पन्न होता है, उसी को हम वात्सल्य कहते हैं। आलंबन विभाव के रूप में छोटा बच्चा हो सकता है। छोटे बच्चे की हरकतों को देखकर, उसके मासूम चेहरे को देखकर हमारे मन में वात्सल्य के भाव उत्पन्न होते हैं। उद्दीपन विभाव के रूप में बच्चे का तुतलाकर बोलना, बच्चे की हरकतें, बच्चे का चलते चलते गिर जाना, बच्चे का भोलापन, ये सारे उद्दीपन विभाव का कार्य करते हैं। अनुभाव के रूप में बच्चे को हंसना, बच्चे को चूमना, पुचकारना, पुलकित होना, बच्चे को देखकर गोद में उठा लेना, इस तरह के अनुभव आते हैं। और संचारी भाव के रूप में हर्ष कह सकते हैं, जड़ता, चिंता, बच्चे के गिर जाने पर दुखी होना, इस तरह के संचारी भाव बीच बीच में आते हैं और चले जाते हैं। वैसे तो रस का टॉपिक बहुत विस्तृत है, इसको एक ही वीडियो में डिस्कस कर पाना मुश्किल है, लेकिन इसमें हमने सारांश रखा है, सभी रसों को एक साथ डिस्कस करने की कोशिश की है। साथ में आइए सभी रसों के एक एक उदाहरण देख लेते हैं। वैसे तो इन सभी की चर्चा हम पिछले वीडियो में कर चुके हैं, लेकिन फिर से हम एक बार इन सभी के उदाहरण देख लेते हैं। सबसे पहला रस है श्रृंगार रस, जिसका स्थायी भाव है प्रेम या रति। इसको भी आगे दो भागों में बांटा गया है, संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार। संयोग श्रृंगार में जब नायक नायिका एक साथ होते हैं तो वहाँ पर जो रति या प्रेम उत्पन्न होता है उसी को हम संयोग श्रृंगार रस कहते हैं। उदाहरण के लिए बिहारी जी का दोहा है, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोहो करे बहोनी हंसे देहे कहे नटी जाए। यहाँ पर गोपियों का भगवान श्री कृष्ण के प्रति संयोग श्रृंगार रस दिखाया गया है। वियोग श्रृंगार रस में सूरदास जी का दोहा है, निशिदिन बरसत नैन हमारे, सदा रहती पावस ऋतु हम पे, जब ते श्याम सिधारे। तो यहाँ पर जब भगवान श्री कृष्ण गोपियों से दूर चले जाते हैं तो उनके वियोग में किस तरह के भाव वो महसूस करती हैं, वहाँ पर वियोग श्रृंगार रस है। अगला रस है हास्य रस, जिसका स्थायी भाव हास्य या हँसी है। इसका उदाहरण है काका हाथ रसी का बहुत ही प्रसिद्ध उदाहरण है, तंबूरा ले मंच पर बैठे प्रेम प्रताप, साज मिले पंद्रह मिनट घंटा भर आलाप, घंटा भर आलाप राग में मारा गोता, धीरे धीरे खिसक चुके थे सारे श्रोता। तो यहाँ पर प्रेम प्रताप स्टेज पर परफॉर्म कर रहे हैं और जैसे ही वो अपना राग आलाप शुरू करते हैं वैसे ही सारे श्रोता हंसने लगते हैं और स्टेज को छोड़कर चले जाते हैं। अगला रस है करुण रस, जिसका स्थायी भाव है शोक। उदाहरण देखिए, शोक बिकल सब रोहू रानी, रूपू सीलू बलू तेजू बखानी, करही बिलाप अनेक प्रकारा, परही भूमि तल बारही बारा। तुलसीदास जी की ये चौपाई है। इसमें राजा दशरथ की मृत्यु के बाद उनकी रानियां किस तरह से शोक प्रकट करती हैं, दुख प्रकट करती हैं, उसका वर्णन किया गया है। अगला रस है वीर रस, जिसका स्थायी भाव है उत्साह। उदाहरण देखते हैं, आपने बचपन में जरूर पढ़ी होगी ये कविता। इसके कवि हैं द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ हो, सिंह की दहाड़ हो, तुम कभी रुको नहीं, तुम कभी झुको नहीं। तो उत्साह से परिपूर्ण ये कविता है और यहाँ पर वीर रस है। अगला रस है रौद्र रस। रौद्र रस का स्थायी भाव है क्रोध। उदाहरण देखिए, मैथिली शरण गुप्त जी की पंक्तियां हैं। श्री कृष्ण के सुन वचन अर्जुन शोभ से जलने लगे, सब शील अपना भूल कर करतल युगल मलने लगे, संसार देखे अब हमारे शत्रु रण में मृत पड़े, करते हुए ये घोषणा वे हो गए उठकर खड़े। यहाँ पर अभिमन्यु की मृत्यु के पश्चात अर्जुन क्रोध से भर जाते हैं और क्रोध के कारण वो प्रतिज्ञा करते हैं, घोषणा करते हैं कि अब मैं जयद्रथ का वध करूंगा, और इस तरह से क्रोध से परिपूर्ण होने के कारण यहाँ पर रौद्र रस है।
अगला रस है भयानक रस। इसका स्थायी भाव है भय। उदाहरण देखते हैं, जयशंकर प्रसाद जी की पंक्तियां हैं। उधर गरजती सिंधु लहरिया कुटिल काल के जालों सी, चली आ रही फेन उगलती फन फैलाए व्यालों सी। तो यहाँ पर समुद्र में उठने वाले तूफान का वर्णन किया गया है और उस तूफान को देखकर मन में भय का संचार होता है। ये पंक्तियाँ जयशंकर प्रसाद जी के महाकाव्य कामायनी से ली गई हैं। अगला रस है विभत्स रस, जिसका स्थायी भाव है जुगुप्सा या घृणा। सिर पर बैठो काग आंख दोऊ खात निकारत, खींची जीभी स्यार अति ही आनंद उर धारत, गिद्ध जांगी को खोदी खोदी के मांस उपारत, स्वान अंगूरिनी काटी काटी के खात विदारत। भारतेंदु जी की ये पंक्तियां हैं जिसको पढ़ने के बाद हमारे मन में घृणा या जुगुप्सा के भाव उत्पन्न होते हैं। अगला रस है अद्भुत रस, जिसका स्थायी भाव है विस्मय या आश्चर्य। अखिल भुवन चर अचर सब हरि मुख में लखी मातु, चकित भई गदगद वचन विकसित द्रग पुलकातु। कवि सेनापति जी की ये पंक्तियां हैं और यहाँ पर बाल श्री कृष्ण जब मिट्टी खाते हैं और यशोदा मैया उनको मुख खोलने के लिए कहती है तो बाल श्री कृष्ण के मुख में पूरे ब्रह्मांड को देखकर, पूरे नक्षत्रों को देखकर वो आश्चर्यचकित हो जाती है, मूर्छित हो जाती है। इस कारण से यहाँ पर अद्भुत रस की उत्पत्ति हुई है। अगला रस है शांत रस, जिसका स्थायी भाव है शम या निर्वेद, वैराग्य के भाव। उदाहरण देखिए, मन रे तन कागद का पुतला, लागे बूंद बिनसी जाए छिन में, गरब करे क्या इतना। कबीरदास जी का ये दोहा है। यहाँ पर बताया गया है ये संसार नश्वर है और मानव शरीर कागज़ के पुतले के समान है जो पल भर में नष्ट हो जाएगा, इसलिए हमें इतना घमंड नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर शांत रस है, सांसारिक विषय वासनाओं से विरक्ति के भाव उत्पन्न हुए हैं। अगला रस है वात्सल्य रस, वत्सल रस दोनों ही कह सकते हैं, जिसका स्थायी भाव है वात्सल्य रति या प्रेम। बड़ों का बच्चों के प्रति जो मन में प्रेम उत्पन्न होता है उसी को हम वात्सल्य रस कहते हैं। सूरदास जी की पंक्तियां देखिए, किलकत कान घुटरुवन आवत, मनी में कनक नंद के आंगन, बिंब पकरीवे धावत। तो यहाँ पर बाल श्री कृष्ण के रूप का वर्णन किया गया है जिसको देखकर माता यशोदा के मन में वात्सल्य उत्पन्न होता है। अगला रस है भक्ति रस। भक्ति रस का स्थायी भाव भी प्रेम या अनुराग है, लेकिन ये भक्त का ईश्वर के प्रति अनुराग है। उदाहरण के रूप में तुलसीदास जी का दोहा देखिए, राम जपू राम जपू राम जपू बावरे, घोर भव नीर निधि नाम निज नावरे। तो यहाँ पर भगवान राम के प्रति तुलसीदास का जो अनन्य प्रेम व्यक्त हुआ है, इसके कारण यहाँ पर भक्ति रस है। श्रृंगार रस को रसों का राजा कहा जाता है, रसराज या रसपति भी कहा जाता है। नाटक में आठ रसों को माना जाता था, वहाँ पर शांत रस को नहीं गिना जाता था। संस्कृत के बहुत बड़े शास्त्री भरत मुनि ने रसों की संख्या को आठ माना है, लेकिन आजकल हम रसों की संख्या ग्यारह मानते हैं, क्योंकि मुख्य रूप से नौ ही रस होते हैं, नौ ही स्थायी भाव होते हैं। लेकिन प्रेम के भाव को और अधिक व्यापक दृष्टि पर परिभाषित करने के लिए वत्सल्य रस और भक्ति रस को दो और रस मान लिया गया है, इसलिए अब रसों की संख्या नौ से बढ़कर ग्यारह हो गई है।
आइए रस के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातों को और जान लेते हैं। साहित्य में जब हम रस की बात करते हैं तो रस का अर्थ होता है आनंद। जो आनंद का अनुभव किसी रचना को या साहित्य को पढ़ने के बाद हमारे मन में उत्पन्न होता है, उसी से रस की उत्पत्ति होती है। किसी भी रस की उत्पत्ति में चार अंगों का होना आवश्यक है: स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव। संचारी भाव आते हैं और चले जाते हैं, इसी कारण से इनको व्यभिचारी भाव भी हम कहते हैं। रसों की मुख्य रूप से संख्या नौ होती है, स्थायी भाव भी नौ होते हैं। हर एक रस में एक स्थायी भाव का होना आवश्यक है, लेकिन आगे चलकर रति या प्रेम के स्थायी भाव को दो और भागों में विभाजित कर दिया। भगवान के और भक्त के बीच में जो प्रेम उत्पन्न होता है उसको इन्होंने भक्ति रस में विभाजित कर दिया, और बड़ों का बच्चे के प्रति जो प्रेम भाव उत्पन्न होता है उसको वात्सल्य रस में विभाजित कर दिया। इस कारण से रसों की कुल संख्या हमारी ग्यारह हो जाती है। साथ में श्रृंगार रस को भी हम आगे दो और भागों में बांटते हैं, संयोग श्रृंगार रस, वियोग श्रृंगार रस। आगे के महत्वपूर्ण बिंदुओं को आप स्वयं पढ़ सकते हैं। इनमें सभी रसों के बारे में चर्चा की गई है, जो कि हम पहले ही वीडियो में कर चुके हैं। आज का वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, लेकिन हमने पूरे वीडियो में एक साथ सभी रसों के बारे में पढ़ा। वीडियो आपको कैसा लगा फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ महत्वपूर्ण उदाहरणों के साथ जो बार-बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। Thank you very much. Thank you.